तो आज हम the hindu का एक आर्टिकल डिस्कस करते हैं जो लिखा गया है जैना कटोरी जी द्वारा, जो कि प्रेजेंटली सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट में, और ये को फाउंडर भी हैं centre for law and policy research के। आज की वीडियो में कॉन्सेप्ट है इंटरसेक्शनैलिटी का। ये क्या है, इसको समझते हैं एक उदाहरण से। डिस्क्रिमिनेशन किस किस बेस पर होता है? रिलीजन के बेस पे, कास्ट के बेस पे, जेंडर के बेस पे, सेक्सुअलिटी के बेस पे, डिसेबिलिटी के बेस पे, क्लास के बेस पे भी होता है, एज के बेस पे भी होता है। अगर किसी पार्टिकुलर किसी जेंडर के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है और अगर वो ऐसे ही किसी धर्म से बिलोंग करता है जो समाज में काफ़ी भेदभाव होता है उस धर्म के साथ, एक तो जेंडर बेस पे भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है और ऊपर से रिलीजन बेस पे भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, और अगर वो कोई गे है तो उसके साथ भी डिस्क्रिमिनेशन, सेक्सुअलिटी के साथ भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। तो यहाँ पर इंटरसेक्शनैलिटी का कॉन्सेप्ट निकल के आता है। फॉर एग्जांपल, दूसरा एग्जांपल लेते हैं, अगर कोई वुमेन है, वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है। अगर वुमेन किसी ऐसी for example S C S T से बिलोंग करती है और अगर उसका रेप हुआ हो, तो यहाँ पर इंटरसेक्शनैलिटी का कॉन्सेप्ट निकल के आता है कि एक तो वुमेन है, ऊपर से एस सी एस टी और उसके साथ रेप, तो उस पर रेप का केस होना चाहिए या S C S T atrocity act के तहत केस होना चाहिए। 2020 में एक दिल दहला देने वाली घटना हुई थी हाथरस में, एक दलित वुमेन 19 साल की लड़की के साथ गैंग रेप हुआ था। तो राइटर का कहना यह है कि उस पर रेप केस दर्ज हुआ, ठीक है, जब आप यहाँ पर दलित मेंशन कर रहे हो, सारा आज का आर्टिकल यहाँ पर बेस है, ठीक है, आपने रेप केस दर्ज किया, पर आपने S C S T atrocity act के तहत केस दर्ज क्यों नहीं किया? राइटर यही कहना चाह रहे हैं कि S C S T atrocity act 1989 को इन्वोक किया जाए, यानी कि लागू किया जाए। अगर किसी महिला के साथ रेप होता है और अगर वो किसी S C S T caste से बिलोंग करती है तो एक तो रेप केस होगा ही होगा और ऊपर से S C S T atrocity act के तहत भी केस दर्ज होना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि दोषी को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर किसी रेप केस में अगर किसी को 5 साल या 10 साल तक की सज़ा होती है, पर S C S T atrocity act में वो सज़ा लाइफ इम्प्रिजनमेंट है, उम्र कैद हो सकती है या और भी कड़े कड़े नियम हैं इसमें। तो hathras case में सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट में उन्होंने रेप केस का तो दर्ज करा था, पर लेकिन जो अपनी जजमेंट सुनाई थी उन्होंने S C S T atrocity act को वो साइड में रख देते हैं कि आपके पास इतने एविडेंस नहीं है कि हम इसको प्रूव कर दिया जाए कि ये case S C S T atrocity act के तहत दर्ज होगा या नहीं होगा। मतलब विक्टिम को पता होता है कि, कि उसके साथ जो रेप हुआ है उसको पता था कि हाँ ये एस सी एस टी से बिलोंग करती है, तब भी उसने ये गलत काम किया, तो ये सबूत भी जज के लिए काफ़ी नहीं है क्या? तो जज को ये बताना चाहिए कि क्या प्रूफ दिया जाए कि हाँ जिसने ये रेप किया है वो कैसे कबूल लेगा कि हाँ मुझे उसे पता था कि हाँ वो एस सी एस टी से बिलोंग करती है। नहीं करेगा वो। राइटर hathras case के माध्यम से ये कहना चाह रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में, जिसमें जस्टिस चंद्रचूड़ थे और एम एस शाह ने दोषी को सज़ा दी, पर वो रेप के केस में दी अंडर दी आईपीसी एक्ट के अंदर, बट उसको प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट के तहत नहीं दी, उसको साइड में रख दिया। उन्होंने कह दिया कि हमारे पास इतना एविडेंस नहीं है कि हम उसको S C S T atrocity act के तहत सज़ा दें। और सिमिलर इंटरसेक्शनल अप्रोच यूएसए द्वारा भी अपनाई जाती है, जहाँ पर यूएसए में आपको पता ही होगा वहाँ पर ब्लैक्स एंड वाइट के बीच में डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा होता है, और वहाँ पर सेक्सुअलिटी के ऊपर अगर कोई गे है तो उसके साथ भी बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता है। तो वहाँ पर भी अगर कोई महिला ब्लैक है और उसके साथ अगर रेप हुआ है, वो रेप का तो केस दर्ज कर लेते हैं, पर जो ब्लैक के बेस पर जो डिस्क्रिमिनेशन होता है, जो उनके खिलाफ कानून है, उसके अंडर वो केस दर्ज नहीं करते हैं। तो वहाँ भी यूएसए में भी इंटरसेक्शनल अप्रोच अपनाई जाती है और इंडिया वही अपनाता आ रहा है। राइटर एग्जाम्पल देते हैं 2006 में Ramdas and other versus state of Maharashtra का, वहाँ पर भी दलित माइनर का रेप हुआ था और उस केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने रेप का तो केस दर्ज किया था, but prevention of atrocity act के अंदर उस केस को दर्ज नहीं किया था। ऐसे ही आज के आर्टिकल में राइटर ने बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हैं, केस के हवाला, केस का हवाला देते यही कहा है कि अगर कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म करना है, मतलब अपराधी को पता होना कि जिसके साथ वो अपराध करने जा रहा है उसको पता है कि उसकी कास्ट क्या है, क्या इतना एविडेंस काफ़ी नहीं है? जब ये प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट है तो आप उसका इस्तेमाल क्यों नहीं करते हैं? तो इस मामले में डिफरेंट व्यू के लिए एक लार्ज बेंच बैठनी चाहिए जिसमें लेडी जज भी हों। तो राइटर डिफरेंट टाइप की जजमेंट का हवाला देते हुए ये कहना चाह रही है कि जब प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट है तो सुप्रीम कोर्ट उसका इस्तेमाल क्यों नहीं करती है? क्यों वहाँ पर कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन के एविडेंस मांगे जाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा? क्या इतना काफ़ी नहीं है कि अपराधी को पता है कि जिसके जिसके साथ वो अपराध कर रहा है उसकी कास्ट उसको पता है, तब भी वो काम कर रहा है? तो ऐसे तो कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन प्रूफ करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन के आर्टिकल में इतना ही था। कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप अपनी राय दे सकते हैं।